टोंक को भी नवाबों का शहर कहा जाता है और यहाँ नवाब परिवार के जुड़े हसन मुमताज, हैदराबाद, लखनऊ और टोंक तीनों ही शहरों से उनका नाता रहा है। मुमताज का कहना है कि वो देश के पीएम को सलाह देते हैं। उनका कहना है कि जब वो पीएम मोदी को सलाह देने के लिए जाते हैं तो उनकी गाड़ी को सीधे अंदर दाखिला मिलता है। हसन मुमताज से खास बात की हमारी सहयोगी दिव्या तिवारी ने।
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ दिव्या तिवारी। गुफ्तगू में आज हम ऐसी शख्सियत से आपका तारुफ करवाने जा रहे हैं जो कहने को तो पले बड़े लखनऊ में हैं, लेकिन इनका रिश्ता जुड़ गया है राजस्थान के टोंक के नवाब परिवार से। हम बात कर रहे हैं नवाब खानदान से ताल्लुक़ रखने वाले नवाब हसन मुमताज़ की। नवाब साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
मेरा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आपका।
नवाब साहब, आपके साथ गुफ्तगू हम करें उससे पहले हम चाहेंगे कि हमारे दर्शकों को आप अपने खानदान से, घराने से तारुफ करवाएँ।
एक्चुअली मेरे दादा हैदराबाद में प्रैक्टिस किया करते थे, बार एट लॉ थे और वो लखनऊ शिफ्ट हो गए। और वहाँ आके सबसे पहला काम उन्होंने किया कि बच्चों, दारुल यतीम बच्चों के लिए दारुल यतामा बनाया, जिससे वो पर बढ़ सकें। और उसी को आगे बढ़ाते रहे मेरे वालिद, जो कि वो भी वकील थे वहाँ से, और फिर पॉलिटिक्स ज्वाइन करके एमएलए बन गए पीलीभीत से। और वही सिलसिले में मैं भी रुचि लेने लगा और मुझे काफ़ी ऑफ़र भी मिले पीलीभीत से बुलाने के, लेकिन मैं गया नहीं। और फिर मैं, मुझे शौक़ हुआ अपने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को सलाह देने का। फिर मैं बराबर आज तक सलाह देता रहा हूँ और दे रहा हूँ, मोदी जी को भी दे रहा हूँ।
अच्छा, जब आप मोदी साहब का आप जिक्र कर रहे हैं कि आप उन्हें सलाह मशवरा भी देते हैं, तो क्या उनकी तरफ से भी रिप्लाई आता है आपके पास?
हाँ, बराबर टेक्स्ट मैसेज भी आते हैं मेरे पास और मुझे वहाँ जाने की परमिशन नहीं लेना पड़ती है कार की, ये ज़रूर है, अभी भी है। जब वो हमसे पूछते हैं आपको आना है, मैंने कहा हमें मुझे लेटर देने आना है या कोई चीज़ देने आना है, तो वो हमारी गाड़ी रुकती नहीं है वहाँ सेवन रेस कोर्स में, ये तो अभी भी है। और उम्मीद है कि वो आगे आने वाले दिनों में मेरी बातों को समझेंगे और उस पर अमल करेंगे, मैं ये समझता हूँ।
आपने राजीव गांधी को भी लेटर लिखा था?
हाँ, मैं राजीव गांधी से हमारे ख़त किताबत हुई और आपको ताज्जुब होगा ये सुन के कि डेढ़ महीने के अंदर उन्होंने मुझे चार लेटर लिखे, जो कि बहुत कम होता है। फिर राजीव गांधी ने मरने से पहले मुझे एक ख़त भेजा कि कुछ महीनों पहले कि अगली सरकार मैं आपके और आपके दोस्तों के साथ मिलके बनाऊंगा। इतने मुतास्सिर हुए मेरी बातों से राजीव गांधी। चलिए, ऊपर वाले को मंजूर नहीं था, अच्छे इंसान कम रहते हैं दुनिया में। फिर उनके बेटे से भी मेरे ताल्लुकात बढ़ रहे हैं और वो समझने की मुझे कोशिश कर रहे हैं और मैं उनको समझने की कोशिश कर रहा हूँ राहुल जी को। <laughs> उम्मीद है कि जल्द कुछ ना कुछ आगे बढ़ेगी बात।
बिल्कुल, क्योंकि अब आप पूरी तरीके से शिफ्ट टोंक में हो चुके हैं, तो वहाँ पर आप क्या कुछ स्थितियाँ देखते हैं, क्या कुछ कमियाँ आपको नजर आती हैं, और खास तौर पर अगर हम मुस्लिम्स की बात करें तो क्या लगता है आपको क्या और बेहतर होना चाहिए?
भाई देखिए, पहले नवाबों ने कुछ नहीं किया सिवाय शिकारों के और तफरीबाजी के, और इस वजह से वो बैकवर्ड रहा, आगे बढ़ा ही नहीं, किसी ने तवज्जो भी नहीं। जो लीडर बन के आता था वहाँ, वो अपने पैसा कमा के गायब हो जाता था वहाँ से। अब देखिए, उम्मीद है कि इस गवर्नमेंट, नई गवर्नमेंट आई है, शायद कुछ कर बैठे और वो गरीब लोगों का कुछ भला हो, कोई फैक्ट्री लगे ताकि वो गरीब पल सकें। क्योंकि वहाँ तो आप, मैंने ये देखा कि आप किसी को कहें कि भाई चलो मैं तुम्हें जयपुर ले चलता हूँ, सौ रुपये दूंगा, वो कहता साहब मुझे दस रुपये दे दो, मैं तो यहीं चाय पी के खुश रहूँगा। तो वो आनी नहीं, वहाँ से निकलने ही नहीं चाहते। अच्छा, ज़्यादातर लेडीज़ वहाँ काम करती हैं और जेंट्स जो हैं वो गप्पे और चाय की दुकानों में बैठ के सिगरेटें पीते हैं और उनको काम करने की ख्वाहिश भी नहीं है। तो हम लोग को उसको मोल्ड करना है कि वो किस तरह से लाइम लाइम लाइट में आए।
नहीं, वैसे आमतौर पर कहा जाता है कि जो नवाब खानदान है वो राजनीति से दूर रहता है, लेकिन इस बार के चुनाव में हमने देखा था कि खुलकर समर्थन किया गया।
नहीं तो वो खुद के समर्थन तो हमेशा होता है, बैकडोर से होता है, कभी सामने होता है। तो <laughs> ये है कि फ़िलहाल तो एक नया यूथ को देख के उनको लाए हैं आगे हमारे डिप्टी सीएम को। ये उम्मीद है वो कुछ बढ़ावा देंगे टोंक में।
लेकिन देश में इस वक्त जो माहौल आप देख रहे हैं उसको क्या आप देखते हैं? इंटॉलरेंस की बात की जा रही है, हिंदू मुस्लिम के मुद्दे पर चुनाव हो रहे हैं, तो उसको किस नजरिए से आप देखते
एक्चुअली मैंने राजीव गांधी को भी सलाह दी थी और अब मोदी साहब को भी दे रहा हूँ बराबर कि ये जो डिफरेंसेस क्रिएट हुए हैं इसको कम करने की कोशिश करें। वो तो तभी होंगे जब आप दोनों पक्षों को सुनेंगे। एक पक्ष से कभी कोई हल नहीं होता। अब कोर्ट का मामला है तो या तो उस पर छोड़ दीजिए, कोर्ट will decide कि क्या होगा, मंदिर बनेगा, मस्जिद बनेगा, कहाँ बनेगा, ये let it like be like that. मैं मेरा मेरा कहना यह है। और ये जो माहौल क्रिएट किया है, मैंने पचास साल की अपनी तजुर्बे में ये देखा, कभी भी ये नहीं हुआ कि नमाज़ यहाँ मत पढ़ो वहाँ मत पढ़ो। लोग आगे आके नमाज़ पढ़वाते थे हमें कि भाई आप यहाँ पढ़ लो। और हम तो तिरुपति बालाजी मंदिर गए हमारे दोस्त के साथ, तो उन मंदिर के अंदर मैंने नमाज़ पढ़ी है, ये भी एक मिसाल है। तो I hope कि things will be better if they top leaders think about it.
नहीं, लेकिन क्योंकि आप कोर्ट का जिक्र कर रहे थे तो राम मंदिर और ये जो मामला है ये फिलहाल तो कोर्ट में पेंडिंग है, तो दोनों ही पक्षकार फिर चाहें।
हाँ हाँ तो तो हाँ तो फिर ये उसी पे अड़े रहें गवर्नमेंट भी, और हम मुस्लिम्स को भी यही राय देंगे कि वो ज़्यादा इंटरफेरेंस ना दिखाएं उसमें, जो भी फैसला है उसको माने, that's the only way out.
लेकिन अगर हम मौजूदा स्थितियों को देखें तो जितनी बेहतरी के लिए काम होना चाहिए, मतलब खासतौर पर मुस्लिम्स के लिए, उतना दिखाई नहीं दे रहा।
हाँ वो नहीं हो रहा है, वो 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 वो, वो ज़रूर मद्देनज़र है गवर्नमेंट के, लेकिन दे not coming openly कि हमें क्या करना है।
तो लोग फियर से जी रहे हैं बहुत जगह। तो डर भाई गवर्नमेंटों से डर रहे हैं कि अब यू आपके हरियाणा में क्या हो रहा है आज, नमाज नहीं पढ़ने दे रहे हैं ओपन प्लेसेस में कि भाई आप यहाँ मत पढ़िए, तो उससे क्रिएट हो रही है फ्राइडे के, I mean Friday ऐसा दिन है कि आपको नमाज पढ़नी ही पढ़नी है, चाहे कहीं भी हो आप, पांच वक्त नमाज नहीं पढ़ते, बहुत से फ्राइडे को चले जाते हैं।
ये डर किस बात का? लेकिन लेकिन शिक्षा के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में और चाहे नौकरियों के क्षेत्र की बात की जाए तो हर तरफ मुस्लिम्स आगे बढ़ाने की बात तो करते हैं, लेकिन वो उस हिसाब से उनको वाजिब हक नहीं मिल पा रहा है जो मिलना चाहिए।
बिल्कुल सही बात है। अब वो यूथ को आप पढ़ा लिखा के ऊपर ले आते हैं, फिर नौकरी नहीं मिलती, तो उस पर भी कंसंट्रेट करना चाहिए गवर्नमेंट को। ये जो एक मूर्ति बना के खड़ी कर दी तीन हज़ार करोड़ की सरदार पटेल पे, वो उसका क्या मकसद है? उससे तो बेटर था कि आप गरीबों को दें, कम से कम आपका नाम हो। ये मूर्ति से तो कुछ नहीं होना, कब क्या करेगा वो मूर्ति, चाहे सरदार पटेल की हो चाहे वो किसी की हो।
नहीं, क्योंकि आप तो नवाब खानदान से ताल्लुक रखते हैं, तो आपने तो कई पीढ़ियों को देखा है, तब के दौर में और आज के दौर में आप क्या अंतर देखते हैं?
भाई देखिए, उस ज़माने में लोग ये डिफ्रेंशिएशन नहीं करते थे। आजकल हर बात में पॉलिटिक्स ले आते हैं, लड़ाई झगड़े पैदा करते हैं, तो ये अच्छी बात थोड़ी है कि प्यार मोहब्बत लाओ। हम तो अभी भी यही कह रहे हैं, मोदी जी को बड़ा बड़ा सलाह दे रहा हूँ मैं कि आप ऐसा माहौल क्रिएट करिए कि आपस में भाईचारा कायम हो और ये नफ़रत की बातें मत कीजिए।
ये बात आप सही कह रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर हम हज यात्रियों की बात करें तो कई ऐसे काम हैं जो मोदी गवर्नमेंट ने किए हैं, काफी कुछ बदलाव आया है। इस बार आपने देखा था कि हज का कोटा भी बढ़ा दिया गया, बहुत चीजें हुई।
उसमें तो यही हो सकता है कि आप कोटा जो है उस पर अमल करें और लोगों को जाने की इजाज़त दें, और वहाँ पे जो इंतज़ाम हमारे टोंक रियासत का है उसमें पैसा दें, उसको बढ़ाएं ताकि वो ठहरने का आसानी हो लोगों के लिए।
और टोंक तो एक एग्जाम्पल भी है जहां रुबाता की बात करें।
एग्जाम्पल है जहाँ पे, हाँ हाँ, जहाँ जहाँ के नवाबों ने, बेगम बेगमों ने पैसा दे के मदी मक्का और मदीना में वो बनवा दी जगह, रहने की आसाइश आराम मिल रहा है उन लोगों को बगैर पैसा दिए।
अच्छा, मैं कहीं पढ़ रही थी, किसी बुक में कहीं पढ़ रही थी मैं, तो उसमें लिखा गया था कि जो टोंक के नवाब थे, उनकी जो बेगम थी, उन्होंने अपनी वसीयत में इस बात का जिक्र किया था कि रेल लाइन बननी चाहिए, लेकिन अभी तक टोंक में ये समस्या जस की तस है।
देखिए, मैं आपको बताया ना मैंने कि टोंक नवाब जो थे वो अपने शिकारों में बिज़ी रहते थे, मशगूलियात में, डांसों में इन पड़े रहते थे, तो उन्हें इसने कभी मौका ही नहीं मिला कि लेन एक मैं बड़ा अच्छा किस्सा आपको बताता हूँ। एक साहब ने सजा दिया कि आप रेल की लाइन ले आइए, वो ले आए साहब, पटरियाँ आ गई, इंजन आ गया।
एक, एक हज़रत पहुँचे उनके एडी सलाहकार नवाब साहब के पास, अरे साहब गज़ब हो गया। उनके भाई क्या हुआ? उनका साहब आपकी रात की नींदें उड़ जाएंगी। उन्होंने क्यों? अरे साहब वो पटरी आ गई, इंजन आ गया, वो सीटी बोलेगी आपकी नींद खुल जाएगी। वो लीजिए उनका फिकवाओ, इसको फिकवाओ। ऐसे ऐसे तो हमारे नवाब गुजरे हैं टोंक के, तो उसका भुगतान अभी तक भुगत रहे हैं।
ये बात सही है क्योंकि नवाबों ने भी राज किया है ना, तो आज की अगर हम सियासत में उस चीज़ को देखें तो ऐसा नहीं है, तब की स्थितियां और आज की स्थितियां तो बहुत अंतर है ना उसमें, और जितनी कोशिश की जानी चाहिए उस हिसाब से तो हो रही है, क्योंकि एक हिंदुस्तान ही ऐसा देश है जहां पर दोनों कौमों को साथ लेकर चला जाता है।
चलो बिल्कुल सही कह रही हैं आप, तो तो मैं भी इत्तेफाक रखता हूँ इस बात से कि तो वही मैंने आपसे कहा कि मैं तो बराबर इस कोशिश में लगा हुआ हूँ कि प्यार मोहब्बत से दिल जीतें लोगों का, मोदी साहब हों चाहे वो राहुल गांधी हों, जो भी हो, आने वाला को वक्त बताएगा।
लेकिन आ, हमने कई जगह ऐसे भी देखा जो जहाँ पर शिक्षा दीक्षा होती है मुस्लिम्स बच्चों की, वहाँ की हालत भी बहुत ज़्यादा खराब है। वहाँ मदरसों की स्थिति आज आप देख लीजिए।
वो देखिए सब चीज़ें पैसा इन्वॉल्व होता है और वहाँ जहाँ पैसा इन्वॉल्व होता है वहाँ हर जगह गड़बड़ी होगी, ये आप समझ लीजिए, चाहे वो टीचर्स हों, चाहे वो पॉलिटिशियंस हों, चाहे वो मेंबर पार्लियामेंट हों या कोई भी हो। तो सब अपने ज़मीर को बदलना पड़ेगा हमें, तभी जाके हिंदुस्तान तरक्की करेगा। मैंने आपको ताज्जुब होगा, एक इंटरव्यू दिया परवेज़ मुशर्रफ साहब ने, जो प्रेसिडेंट थे पाकिस्तान के, और दो कुत्ते उन्होंने बगल में दबा के इंटरव्यू दिया था ईरान में जाके। तो मैंने उसको क्रिटिसाइज़ किया था। मैंने कहा देखिए मुस्लिम लॉ कल्चर में ये कुत्ते बिल्कुल गलत आपने ये इंटरव्यू दिया है, और <clears throat> जाके अल्लाह से तौबा करिए और माफ़ी मांगिए और नमाज़ पढ़िए। तो जब वो हिंदुस्तान आए यहाँ पे मिलने हमारे प्रधानमंत्री से, तो उन्होंने मेरा पूछा कि वो नवाब साहब को आप जानते हैं? तो एक वहाँ मिनिस्टर थी लेडी, उसने कहा वो हमारे बड़े दोस्त हैं, आप बोले हाँ वो मैं उनके बारे में जानना चाहता हूँ।
नवाब साहब, और क्या आपने तो कई बुक्स वगैरह भी लिखी है मेरे ख्याल से, मैंने कई ऐसी कुछ फेमस किताबें जो हमारे दर्शकों को बताना चाहें और उनकी खास बातें।
जी जी हाँ मैंने जी जी नहीं, मैं तो अपने हिस्ट्री लिखी है किताब पे, लुकिंग फॉर पीस, तो मैं पीस ढूंढ रहा हूँ कि वो कहाँ मिलेगी बस। तो मेरा आपको ताज्जुब होगा कि मैंने पचास साल की अपनी ज़िंदगी में कभी नमाज को जानबूझकर क़ज़ा नहीं किया। ये कोई मामूली बात नहीं है। पचास साल की उम्र से मैं उम्र तक मैंने नमाज को छोड़ा ही नहीं है। पांचों वक्त की नमाज में पढ़ने की कोशिश करता हूँ, चाहे वो प्लेन में हो, चाहे वो ट्रेन में हो, चाहे वो कहीं हो।
नवाबों को एकता के लिए जाना जाता है, जिनका कोई मजहब नहीं होता, सब उनके लिए बराबर होते हैं। कोई एकता का संदेश जो शायरी के जरिए आप करना चाहें।
मंदिर और मस्जिद में खुदा कोई नहीं है, जंगल और सहरा में उसे ढूंढने वालों, अल्लाह का घर दिल के सिवा दुनिया में और कोई नहीं है। तो आप ये जो बातें कर रहे हैं, तो ये अगर लोग समझ जाएं तो ये लड़ाई झगड़े ही बंद कर दें।
जब आप दिल में आपके अल्लाह या भगवान बसा हुआ है तो फिर लड़ाई किस बात की है?
तो फिलहाल नवाब साहब वक्त की कमी है, इसलिए हमें यहीं पे वाइंड अप करना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे खास कार्यक्रम में आने के लिए।
अल्लाह आपको खुश रखे और सब दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह हाफिज़।
तो हमारे आज के कार्यक्रम में इतना ही। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे किसी नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।